नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग अपने इस क्लास में पढ़ने वाले हैं ghas ke maidan. परीक्षा के पहले बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जो बहुत छोटी-छोटी गलतियां हमसे करा देते हैं और जब रिजल्ट आता है तो हमें बहुत पश्चाताप होता है कि बहुत आसान से सवाल हमारे गलत हो गए। तो कोई भी इनको नज़रअंदाज ना करें। ये रिवीजन एक शॉर्ट नोट्स हैं जहां पर हमने इसको दो भाग में लिखे हुए हैं। इनको एक स्क्रीनशॉट लेके आप एग्जाम के पहले रिवाइज भी कर सकते हैं। अगर इनको आपको याद करना है तो बहुत अच्छे से आप इसको मैप के ज़रिए याद कर सकते हैं। तो ये पूरा का पूरा आपके पास एक व्यू है। मैं चाहूँगा इसका पहले आप एक स्क्रीनशॉट ले लें, फिर इसके बाद हम लोग इसको पढ़ते हैं। विश्व के प्रमुख घास के मैदान जो हैं वो दो भागों में मेनली बांटे गए हैं। अगर देखा जाए उनकी स्थिति के अनुसार तो एक उष्णकटिबंधीय है जिनका नाम ट्रॉपिकल है और एक है शीतोष्ण कटिबंधीय जिनका नाम है टेम्परेट। तो ट्रॉपिकल Grasslands जो होते हैं उनकी लोकेशन कहाँ है और टेम्परेट की कहाँ है, ये हमें पता होना चाहिए, जिससे कि कभी अगर इनसे क्वेश्चन आए तो गलत ना होने पाए। तो आप जानते हैं कि एक है आपका ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कर्क रेखा और एक है ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न मकर रेखा। इनकी स्थिति जो होती है 23 एंड हाफ डिग्री नॉर्थ से लेकर के 23 एंड हाफ डिग्री साउथ इनकी लोकेशन होती है। ये आपकी 0 डिग्री है। तो सीधे सीधे ये कहा जा सकता है कि जो ट्रॉपिक्स के बीच में एरिया है वो कैसा होगा, ट्रॉपिकल होगा, क्योंकि यहाँ पर मैक्सिमम सनलाइट मिलती है, उष्णकटिबंध होता है, इसीलिए इसका नाम है उष्णकटिबंधीय घास के मैदान। तो आप देखेंगे मैंने इनको रेड लाइन से मार्क किया हुआ है, जिससे आपको बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा कि लानो, सेल्वा, सेराडो, कम्पोज, साहेल, सवाना, ये हमारे उष्णकटिबंधीय घास के मैदान हैं। तो इनकी स्थिति से अगर कोई क्वेश्चन आता है तो आप इसको कर लेंगे। ठीक ऐसे ही जो आपका है दूसरा शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान, टेम्परेट जो Grasslands हैं, तो इसमें आप देखेंगे कि जो 66 एंड हाफ डिग्री जो सर्कल है नॉर्थ में, नॉर्थ और 66 एंड हाफ डिग्री साउथ के जो लोकेशन पे हमारे Grasslands पाए जाते हैं। और कहाँ से कहाँ तक, तो इस ट्रॉपिकल एरिया के बाहर दोनों गोलार्ध में, यानी कि साढ़े तेईस से साढ़े छाछठ तक के जो एरिया के Grasslands हैं वो आपके होंगे शीतोष्ण कटिबंधीय। तो इसमें नॉर्थ हम साउथ नहीं लिख रहे हैं, दोनों गोलार्ध में होगा वो साढ़े तेईस से लेके साढ़े छाछठ तक, ठीक है। तो चाहे वो नॉर्थ में हो चाहे वो साउथ में है, दोनों में है, ये याद रखेंगे कि नॉर्थ साउथ इसमें दोनों होगा। और इसमें जो होंगे वो 23 एंड हाफ डिग्री नॉर्थ से लेकर के 23 एंड हाफ डिग्री साउथ तक दोनों रहेंगे।
तो ये छोटे छोटे लोकेशन पे इनके क्वेश्चन अगर आपके आते हैं तो कॉन्सेप्चुअल हैं जो आपको पता होने चाहिए। आइए फटाफट जान लेते हैं कि इनके स्थानीय नाम क्या है, क्योंकि इन सब की विशेषताएं लगभग एक जैसी होती हैं लेकिन जगह जगह इनके नाम अलग अलग होते हैं। तो सबसे पहले शुरू करते हैं उष्णकटिबंधीय घास के मैदान। जब इसको हम मैप पे पढ़ते हैं तो बहुत अच्छे से याद होता है। एक मैप रखिए, उस पर मार्क करिए, आपको बहुत अच्छे से याद हो जाएगा। वैसे दुनिया का सबसे बड़ा जो Grasslands है वो है सवाना। सवाना की स्थिति अगर देखा जाए तो केवल सूडान तो नहीं है, सूडान इसकी एक लोकेशन है जहां पर आपको एक आइडिया लगेगा कि अफ्रीका में कहां पर है मेनली। तो आप देखेंगे कि अफ्रीका का जो ये क्षेत्र है यहाँ पर पाए जाते हैं। तो सूडान अगर कोई कोई कंट्री पूछता है तो चलिए सूडान हम बता सकते हैं, नहीं तो इसकी स्थिति कहाँ होगी, तो अफ्रीका में होगी। मध्य अफ्रीका का क्षेत्र जो पूर्वी मध्य अफ्रीका का क्षेत्र है वहाँ पर सवाना की स्थिति पाई जाती है। ठीक है, ये याद हो जाएगा। सवाना कैसा है, उष्णकटिबंधीय है क्योंकि ट्रॉपिक्स के बीच में है। फिर इनको ब्राजील में किस नाम से जानते हैं, तो ब्राजील में इनका नाम है कंपोज। कहीं कंपोज लिखा होगा, कहीं कैंपोज लिखा होगा, तो कंफ्यूज नहीं होना है। ये ब्राजील का क्षेत्र है, ये दक्षिण अमेरिका का भाग है। दक्षिण अमेरिका में ब्राजील देश है, तो ब्राजील देश के तहत जो आएगा घास मैदान उसे कहेंगे कंपोज। सेराडो, ब्राजील में ही कुछ स्थानीय नाम इनका है सेराडो, इससे भी याद रखेंगे। तो हमने अभी तक जान लिए सवाना, कंपोज और सेराडो, ये उष्णकटिबंधीय है। कंपोज, सवाना कहाँ है? अफ्रीका में। कंपोज और सेराडो कहाँ है? ब्राजील यानी कि दक्षिण अमेरिका में। महाद्वीप भी याद रखेंगे, अगर महाद्वीप से मिलान करने को आता है तो आप इसको अच्छे से याद कर लेंगे। लानोज, थोड़ा सा पश्चिम में आ जाइए, जो दक्षिण अमेरिका का उत्तर पश्चिम भाग है जहां पर <clears throat> Colombia और वेनेजुएला है। <coughs> सॉरी, तो कोलंबिया और वेनेजुएला के पास जो Grasslands हैं उनका नाम है लानोज। अब इसके बाद बचता है एक अमेजन घाटी क्षेत्र, जिसमें कई आपके देश भी आ जाएंगे। अमेजन घाटी क्षेत्र में जो है उनका नाम है सिल्वास। अब सवाना के साथ में ही एक नाम और जुड़ता है, क्योंकि सवाना से ही लगे हुए कुछ घास के मैदान हैं जो अटलांटिक तट तक पहुंच जाते हैं। तो ये लाल सागर से लेके अटलांटिक के तट तक इनकी स्थिति मानी जाती है, जिसका नाम है साहेल। क्या नाम है? साहेल। तो अफ्रीका में आप दो याद रखेंगे उष्णकटिबंधीय, एक मेन है सवाना, अगर उसमें एक उपनाम पूछा जाए तो साहेल। इसमें देखेंगे तो जो उष्णकटिबंधीय है दक्षिण अमेरिका में, उसमें कौन कौन सा है, तो आपका लानोज देखिए यहाँ पर कोलंबिया वेनेजुएला के पास है, कंपोज जो है वो ब्राजील में है, सिल्वास जो है वो अमेजन घाटी क्षेत्र में है, सेराडो जो है वो भी ब्राजील में है। <clears throat> तो इस तरीके से दोस्तों हमने देख लिए कि जो हमारे उष्णकटिबंधीय घास के मैदान हैं ये प्रमुख हैं, इनको एक दो बार आप देखेंगे, मार्क करेंगे, बहुत अच्छे से याद होगा और आपके एक क्वेश्चन जो गलत होते हैं वो गलत नहीं होंगे। शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान देखते हैं जो हमारे टेम्परेट Grasslands हैं। हमने बताया कि ये हमारे कर्क रेखा या मकर रेखा से उत्तर या दक्षिण की तरफ है, चाहे आप इधर चले इस क्षेत्र में तो जो घास के मैदान हैं वहाँ पर इनका क्षेत्र है, चाहे वो मकर रेखा से आप साढ़े छह छह डिग्री दक्षिण की तरफ अगर बढ़ें तो इधर के जो मैदान हैं <clears throat> वो इसमें आते हैं। तो पहले देख लेते हैं इसमें कौन-कौन से हैं। तो मेनली आप देखिए नॉर्थ अमेरिका का जो एक हिस्सा है ये सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला क्वेश्चन है, प्रेयरीज के मैदान कहाँ हैं। तो इसको ऐसा नहीं केवल आप यूएसए ही बोलेंगे, कनाडा भी पूछा जा सकता है, उत्तरी अमेरिका का भाग है तो कनाडा और उत्तरी संयुक्त राज्य अमेरिका, यानी कि उत्तरी अमेरिका में इसका स्थान है। तो इसको हम देख लेते हैं। स्टेपी जो है, माफ कीजिएगा, प्रेयरी जो है वो उत्तरी अमेरिका, मैंने इसलिए यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। तो कहाँ पर है ये? उत्तरी अमेरिका क्षेत्र में। ऊपर से देख लेते हैं जो यहाँ पर बना हुआ है पम्पाज। पम्पाज कहाँ है? तो पम्पाज है अर्जेंटीना, उरुग्वे, ब्राजील। हमने यहाँ कंट्री जो कंट्रीज हैं उनके नाम रखे हुए हैं, लेकिन केवल दक्षिण अमेरिका भी पूछा जा सकता है। तो जरा दक्षिण के देख लेते हैं कि कौन-कौन से हैं शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान। तो एक कंफ्यूजन ना हो, चलिए मैं आपको इसके लिए एक शॉर्टकट अभी ट्राई करता हूँ थोड़ा सा। पम्पाज जो है वो दक्षिण अमेरिका का दक्षिणी भाग है जो अर्जेंटीना, उरुग्वे से लगा हुआ है, ब्राजील से लगा हुआ पम्पाज। अगर आप दूसरा देखेंगे तो वेल्ड है जो कि यहाँ पर दक्षिण अफ्रीका है। दक्षिण अफ्रीका में जो घास के मैदान पाए जाते हैं उनको बोलते हैं वेल्ड। इसी तरीके से ऑस्ट्रेलिया में आप देखेंगे तो डाउन्स हैं और न्यूजीलैंड में कैंटरबरी के नाम से इनको जाना जाता है। तो तीन अगर याद कर लें <clears throat> तो इसमें पम्पाज का पी ले लें और वेल्ड का डब्लू अगर मान लें, डाउन्स का डी मान लें, तो पी डब्ल्यू डी से करके आप एक शॉर्ट में कर सकते हैं कि पी डब्ल्यू डी जो आपका है वो दक्षिणी क्षेत्र में है। तो इससे आपको थोड़ा सा क्रम भी याद रहेगा कि पम्पाज जो है आपका इधर हो गया दक्षिण अमेरिका के दक्षिणी भाग अर्जेंटीना में हो गया, इधर हो गया दक्षिण अफ्रीका में वेल्ड, और ऑस्ट्रेलिया में जो कि आपका पूर्वी भाग है, उत्तर पूर्वी भाग, तो यहाँ पर आपके हो गए डाउन्स। <clears throat> और एक बचता है कैंटरबरी, तो वो न्यूजीलैंड के क्षेत्र में कैंटरबरी के घास के मैदान हैं। तो पम्पाज हो गया, वेल्ड हो गया, कैंटरबरी हो गया और डाउन्स हो गया, आपके चारों हो गए। इनको यहाँ से रिवाइज कर लेते हैं। पम्पाज अर्जेंटीना, उरुग्वे, ब्राजील, ये दक्षिण अमेरिका के देश हैं। वेल्ड दक्षिण अफ्रीका, अफ्रीका में, कैंटरबरी न्यूजीलैंड के घास के मैदान, और डाउन्स हमने ऑस्ट्रेलिया पढ़ लिया। तो दक्षिण के हमें बहुत अच्छे से शीतोष्ण कटिबंधीय याद हो गए। उत्तर की तरफ हमने एक देख ही लिया था प्रेयरी, जो हमेशा पूछा जाता है। आगे बढ़ते हैं इधर यूरोप और एशिया की तरफ, इधर कौन कौन से हैं मेन।
तो सबसे प्रमुख है इसमें स्टेपी। स्टेपी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है स्टेपीज। तो स्टेपीज जो हैं इनको देखिए, तो ये पूर्वी यूरोप से लेकर मध्य एशिया तक इनका विस्तार है। तो ऐसा नहीं है कई देशों के नाम आ सकते हैं स्टेपीज में, तो स्टेपीज कहीं लिखा रहता है कहीं स्टेपी। तो स्टेपी आपका पूर्वी यूरोप से लेकर मध्य एशिया तक का क्षेत्र है, जो आप मैप पे बहुत आसानी से देख सकते हैं, जो आपको अच्छे से याद हो भी जाएगा। क्वेश्चन कैसे आते हैं, तो इसमें एक घास के नाम दे देंगे, ऐसे चार नाम दे देंगे, फिर इनके नाम दे देंगे, इनको आपको मिलान करने के लिए और कूट दे दिए जाएंगे एक दो तीन चार दो एक ऐसे करके, तो आप उसको अच्छे से मार्क कर सकते हैं। इसमें जल्दबाजी मत किया करिए, जब आप करते हैं तो जल्दबाजी बिल्कुल मत करिए। जब ऐसे क्वेश्चन आए, एक बार भले आ रहा है, देखते ही जब कोई क्वेश्चन आता रहता है तो हम उसको बहुत जल्दी से टिक मार के निकल लेते हैं, और जब आंसर की मिलाते हैं तो बहुत दुख होता है कि आता हुआ क्वेश्चन हमने गलत कर दिया। तो आसान क्वेश्चन को भी उतना ही वेटेज दें जितना कि कठिन प्रश्नों को, <clears throat> क्योंकि वो कंफ्यूज आपको कर सकते हैं। अब इसमें आपको दो बचते हैं, देखिए मेनली यहाँ पर एक बचता है पुस्ताज और एक बचता है मंचूरिया। देखिए ये हंगरी का जो क्षेत्र है यूरोप में, वो पुस्ताज के घास के मैदान है, और जब मंचूरिया है ये चीन का क्षेत्र है। तो जो पुस्ताज हैं हंगरी यानी कि यूरोप के क्षेत्र में, क्या घास के मैदानों को क्या कहा जाता है, पुस्ताज। और मंचूरिया जो है, मंचूरियन चीन नाम से भी लग रहा है, तो मंचूरिया प्रदेश जो है घास के मैदानों कहाँ पर है, चीन में है। चीन नहीं तो एशिया भी पूछा जा सकता है, एशिया के क्षेत्र में है। अब इसके बाद टुंड्रा क्षेत्र, आप कहेंगे टुंड्रा क्षेत्र में कौन सी वनस्पति हो गई, अब बिल्कुल आर्कटिक वृत्त के आसपास। तो टुंड्रा क्षेत्र देखिए, जब बर्फ पिघलती है, थोड़ा मौसम बदलता है, तो छोटी छोटी जो मुलायम घासें निकल आती हैं, तो जो ऐसे घास के मैदान हैं तो टुंड्रा क्षेत्र है, तो इनका जो विस्तार होगा चूंकि आर्कटिक क्षेत्र में होगा लगभग लगभग, तो यहाँ पर जो आपका कनाडा का क्षेत्र है, ग्रीनलैंड का क्षेत्र है, साइबेरिया का क्षेत्र है, रूस का, यहाँ पर इनके क्षेत्र पाए जाते हैं। तो कोई भी एक पूछा जा सकता है, आप इनको गलत नहीं करेंगे, लोकेशन याद रखिएगा कि ये ध्रुव के पास हो, ठीक है। तो चाहे वो साइबेरिया रूस पूछे, चाहे वो ग्रीनलैंड का है, चाहे वो कनाडा का है, क्योंकि जब आप ग्लोब पर देखेंगे तो वो एक ही जगह मिलेगा ना, या मैप पर तो एक्सपेंड हो जाता है। तो जो नए अभी स्टूडेंट्स हैं, जो अभी यूपी टेट वगैरह दे रहे हैं, सी टेट दे रहे हैं, उनको समझने की थोड़ी सी ज़रूरत है। हालांकि आपके सभी सिलेबस में ग्रेजुएशन में ये सब होता है, लेकिन फिर भी अगर आपने ध्यान नहीं दिया है तो एक बार ग्लोब को एक स्टडी करें कि ग्लोब को जब एक्सपेंड करते हैं तो कौन-कौन से एरिया कहाँ पे फैल जाते हैं और उनमें दूरी कितनी है आपस में, तो आपको लगेगा कि ये सब एरिया बिल्कुल पास में ही है, तो यहाँ पर बहुत दूर दूर दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों हमने यहाँ पर मार्क भी कर दिया है कि आपके उष्णकटिबंधीय घास के मैदान कौन से हैं, इनको हमने अलग से लिख भी दिया है, इनकी लोकेशन भी आपको बता दी, बहुत अच्छे से यहाँ समझा भी दिया कहाँ पर कौन से क्षेत्र हैं। तो एक बार रिवाइज कर लेते हैं। प्रेयरी तो उत्तरी अमेरिका, पुस्ताज हंगरी, स्टेपी मध्य एशिया पूर्वी यूरोप, मंचूरिया चीन बोलेंगे, एशिया बोलेंगे, इधर देख लेते हैं शीतोष्ण कटिबंधीय में पम्पाज Argentina, Uruguay, Brazil, वेल्ड दक्षिण Africa, डाउन्स Australia, Canterbury New Zealand. और जो उष्णकटिबंधीय घास के मैदान है उनको देख लेते हैं। तो मेन मेन देखिए इसमें जो आपका आएगा लानोज, कंपोज। लानोज कहाँ है तो देखिए लानोज है आपका कोलंबिया, वेनेजुएला के क्षेत्र में। जो कंपोज है वो ब्राज़ील के क्षेत्र में है, यहाँ पर इसका एक नाम सेराडो भी मिलेगा आपको। जो अमेजन घाटी क्षेत्र है वहाँ पर इनको सेल्वास है, सेल्वास बहुत घने जंगल हैं। <clears throat> और इनको देखिए अफ्रीका में मेनली सवाना है, जो अगर केवल अफ्रीका में पूछा जाता है तो सवाना है, लेकिन एक बेल्ट पाई जाती है जो अटलांटिक के तट तक पाई जाती है। इस पूरे बेल्ट को एक नाम दिया जाता है साहेल, तो साहेल भी। तो हमारी ये कुछ प्रमुख हैं जिनको हमने यहाँ शॉर्ट नोट के तौर पे दिया ही है, इसको आप एक स्क्रीनशॉट लेके रखें। उम्मीद करता हूँ आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। बहुत जल्दी ही हम लोग फिर से एक नया इंपॉर्टेंट लेक्चर लेकर आएंगे जिसको पढ़ेंगे और आपके एग्जाम के क्वेश्चंस बहुत अच्छे से टैकल होने वाले हैं। पसंद आए तो लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए ताकि इस क्लास में और लोग भी जुड़ सकें। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए गुड बाय।